नमस्कार, VKB NEWS के खास पेशकश में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, जहां आप मेरे साथ देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें। महाराष्ट्र के नवी मुंबई इलाके में कोरोना विस्फोट हुआ है। यहां एक स्कूल के 16 छात्र कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। वहीं नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो मुंबई के जोनल प्रमुख समीर वानखेड़े ने एक्सटेंशन नहीं लेने का फैसला किया है। उनके डेप्यूटेशन का कार्यकाल इस साल 31 दिसंबर को खत्म हो रहा है। इसी बीच उत्तर महाराष्ट्र के जलगांव जिले के भूसावल, सावदा और फैजपुर नगर निकायों के कम से कम 32 भाजपा पार्षद राकांपा में शामिल हो गए। तो वहां महाराष्ट्र राज्य चुनाव आयोग ने स्थानीय निकाय की अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षित सीटों को सामान्य श्रेणी की सीटों में तब्दील कर दिया गया है और इन पर 18 जनवरी को चुनाव होगा। पहले इन सीटों पर 21 दिसंबर को चुनाव होना था। उधर नवी मुंबई के एक रिहायशी कॉम्प्लेक्स में रहने वाली महिला पर करीब 8 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया। सोसाइटी के मैनेजमेंट कमेटी ने कैंपस के अंदर आवारा कुत्तों को खाना खिलाने पर यह कार्रवाई की। प्रदेश की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
महाराष्ट्र के नवी मुंबई इलाके में एक स्कूल के 16 छात्र कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इससे पहले इसी स्कूल के एक छात्र की कोविड रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी, जिसके बाद अन्य छात्रों का कोविड टेस्ट करवाया गया था। जानकारी के मुताबिक पहले जो छात्र कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे, उसके पिता कुछ समय पहले ही कतर से लौटे थे। कतर से वापसी के बाद एहतियात के तौर पर पूरे परिवार ने कोरोना टेस्ट करवाया था, जिसमें उस युवक की रिपोर्ट तो नेगेटिव आई थी, लेकिन उसका बेटा कोविड पॉजिटिव पाया गया था। छात्र की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद उसके स्कूल में 13 दिसंबर को कई छात्रों का कोरोना टेस्ट करवाया गया, जिसमें 7 स्टूडेंट कोरोना पॉजिटिव पाए गए। इसके बाद उस स्कूल में पढ़ने वाले 650 अन्य स्टूडेंट्स का कोरोना टेस्ट करवाया गया था, जिसमें स्कूल 16 छात्र कोविड पॉजिटिव पाए गए। इतनी भारी मात्रा में स्टूडेंट्स के कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद स्कूल में मास टेस्टिंग जारी है। इसी बीच अमेरिका से लौटा एक 29 वर्षीय शख्स कोरोना ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित पाया गया है। हैरानी की बात तो ये है कि इस शख्स ने फाइजर की कोविड वैक्सीन के 3 डोज ले लिए हैं। हालांकि शख्स में कोरोना के कोई लक्षण तो नहीं है। एयरपोर्ट पर 9 नवंबर को हुए कोरोना टेस्ट में इस शख्स की रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई थी, जिसके बाद उसके सैंपल को जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजा गया था। बीएमसी ने यह भी बताया कि इस शख्स के संपर्क में आने वाले 2 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है।
नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो मुंबई के जोनल प्रमुख समीर वानखेड़े एक्सटेंशन नहीं लेंगे। उनका कार्यकाल इस साल 31 दिसंबर को खत्म हो रहा है। वानखेड़े पिछले साल सितंबर से एनसीबी में डेपुटेशन पर थे। वानखेड़े ने कथित बॉलीवुड ड्रग्स सिंडिकेट का भांडाफोड़ किया था। इस साल उन्होंने शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को एक क्रूज से ड्रग्स केस में गिरफ्तार किया था। इसके बाद से वो लगातार सुर्खियों में थे। हाल ही के दिनों में महाराष्ट्र सरकार में मंत्री नवाब मलिक और उनके बीच छत्तीस का आंकड़ा देखने को मिला। मलिक ने उन पर कई तरह के गंभीर आरोप लगाए। फिलहाल मामला बंबई हाई कोर्ट में चल रहा है। समीर वानखेड़े ने अगस्त 2020 से दिसंबर 2020 तक छियानवे लोगों को गिरफ्तार किया। इस दौरान 28 मामले भी दर्ज किए गए। इसके अलावा समीर वानखेड़े ने लगभग 1000 करोड़ रुपए के सत्रह सौ इक्यानवे किलोग्राम से अधिक ड्रग्स जब्त की और 11 करोड़ रुपए से अधिक की प्रॉपर्टी को भी फ्रीज किया। तो एनसीबी के जोनल निदेशक के रूप में वानखेड़े अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की आत्महत्या के बाद कथित तौर पर बॉलीवुड हस्तियों को शामिल करने वाले ड्रग सिंडिकेट के खिलाफ कार्रवाई में शामिल थे। इस साल अक्टूबर में वानखेड़े के नेतृत्व में एक टीम ने मुंबई तट पर कार्डेलिया क्रूज जहाज पर छापेमारी के दौरान कथित तौर पर ड्रग्स बरामद किया। प्रदेश में विधान परिषद चुनाव के बाद अब स्थानीय निकाय चुनाव के लिए लामबंदी तेज होने लगी है। राजनीतिक दलों में इसे मिनी विधानसभा चुनाव के रूप में प्रचारित किया जा रहा है और रणनीति के तहत उन्हें जमीनी स्तर पर उतरने के लिए कहा जा रहा है। इस बीच उत्तर महाराष्ट्र के जलगांव जिले के भूसावल, सावदा और फैजपुर नगर निकायों के कम से कम बत्तीस भाजपा पार्षद राकपा में शामिल हो गए हैं। पूर्व मंत्री एकनाथ खड़से ने यह जानकारी दी। उन्होंने कहा कि यहां महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री अजीत पवार की मौजूदगी में पार्षद राकपा में शामिल हुए हैं। माना जाता है कि ये नगर सेवक खड़से के समर्थक थे, जिन्होंने खुद पिछले अक्टूबर में भाजपा छोड़कर और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए। एकनाथ खड़से ने इस मौके पर कहा, यह तो सिर्फ ट्रेलर है, जिले में भाजपा का एक बड़ा तबका राकपा में शामिल हो जाएगा। इनमें से 21 पार्षद भूसावल नगर परिषद से हैं, आठ और तीन नगर सेवक क्रमशः सावदा और फैजपुर नगर पालिका से हैं। इससे पहले भूसावल नगर परिषद के छह पार्षद राकापा शामिल हुए थे। खड़से ने कहा कि अब तक कुल 27 पार्षद पार्टी में शामिल हो चुके हैं। कुछ नगर पंचायत सदस्य भी भाजपा छोड़कर राकपा में शामिल होने वालों में शामिल हैं। महाराष्ट्र राज्य चुनाव आयोग ने कल कहा था कि स्थानीय निकाय के अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षित सीटों को सामान्य श्रेणी की सीटों में तब्दील कर दिया गया है और इन पर 18 जनवरी को चुनाव होगा। पहले इन सीटों पर 21 दिसंबर को चुनाव होना था। यह घोषणा सुप्रीम कोर्ट के फैसले के दो दिन बाद की गई। चुनावी जानकार इस बढ़ी हुई करीब एक माह की अवधि को परिणामकारी मानकर चल रहे हैं। दरअसल राज्य चुनाव आयुक्त यूपीएस मदान ने एक बयान में कहा कि इन स्थानीय निकायों में सामान्य अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति सीटों के लिए चुनाव 21 दिसंबर को निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार होंगे। उन्होंने कहा कि पहले ओबीसी उम्मीदवारों के लिए आरक्षित सीटों पर अब सामान्य श्रेणी के तहत चुनाव होंगे और 19 जनवरी को मतगणना होगी।
सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र एसईसी को ओबीसी के लिए आरक्षित स्थानीय निकायों में 27 प्रतिशत सीटों को सामान्य श्रेणी के रूप में अधिसूचित करने का निर्देश दिया था ताकि चुनाव प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जा सके। सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र एसईसी को ओबीसी के लिए आरक्षित स्थानीय निकायों में 27 प्रतिशत सीटों को सामान्य श्रेणी के रूप में अधिसूचित करने का निर्देश दिया था ताकि चुनाव प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जा सके। शीर्ष अदालत के निर्देश के दो दिन बाद उक्त घोषणा की गई। नवी मुंबई के एक रिहायशी कॉम्प्लेक्स में रहने वाली महिला पर करीब आठ लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। महिला का आरोप है कि सोसाइटी की मैनेजमेंट कमेटी ने कैंपस के अंदर आवारा कुत्तों को खाना खिलाने पर यह कार्रवाई की है। अंशु सिंह नामक यह महिला नवी मुंबई के सीवुड एस्टेट के एनआरआई कॉम्प्लेक्स में रहती है। इस कॉम्प्लेक्स में 40 से ज्यादा इमारतें हैं। अंशु सिंह के मुताबिक कैंपस में आवारा कुत्तों को खाना खिलाने पर उन पर जुलाई से पाँच हजार रुपए रोज के हिसाब से जुर्माना लगाया जा रहा है। यह रकम लगभग आठ लाख रुपए हो गई है। उन्होंने कहा कि मैंने सिर्फ बेजुबानों को खाना दिया था, सोसाइटी ने मुझ पर गंदगी फैलाने का आरोप लगा दिया। अंशु सिंह के मुताबिक इससे पहले सोसाइटी के एक और रेसिडेंट पर छह लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया था। रेसिडेंशियल कॉम्प्लेक्स की सेक्रेटरी विनीता श्रीनंदन ने बताया कि ट्यूशन जाते समय बच्चे आवारा कुत्तों के पीछे भागते हैं और बुजुर्ग कुत्तों के डर के कारण कहीं आ जा नहीं सकते। हमने आवारा कुत्तों के लिए एक बाड़ा बनाया है, लेकिन कुछ सदस्य अब भी इन जानवरों को खुले में खाना खिलाते हैं, इसीलिए हमने जुर्माने का प्रावधान रखा। हमने जो भी कार्रवाई की वह सोसाइटी के नियमों के अनुसार ही है।
केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि हम सोने की खदानों पर बैठे हैं, पैसे की कोई कमी नहीं है। हम 26 ग्रीन एक्सप्रेस हाईवे बना रहे हैं और करीब 2 लाख करोड़ रुपए की टनल का निर्माण भी करेंगे। वहीं ओमाइक्रॉन के बढ़ते खतरे को देख भारत में भी अगले साल से स्वास्थ्यकर्मी अति जोखिम वाली आबादी को अतिरिक्त खुराक देना तय हुआ है, जिसकी आधिकारिक तौर पर घोषणा अभी बाकी है। जो नीति आयोग के सदस्य वीके पॉल ने चेताया कि ब्रिटेन में ओमाइक्रॉन के संक्रमण का पैमाना देखें और भारत की आबादी से उसकी तुलना करें तो कहा जा सकता है कि संक्रमण फैलने पर भारत में रोजाना 14 लाख केस आएंगे। अब हर केस की जीनोम सीक्वेंसिंग नहीं की जा सकेगी। इसी बीच पंजाब चुनाव में किसान नेता गुरनाम चढूनी ने चंडीगढ़ में अपनी संयुक्त संघर्ष पार्टी का आज ऐलान कर दिया है। उधर आयकर विभाग ने आज तड़के उत्तर प्रदेश के लखनऊ, मैनपुरी, आगरा में एक विशेष राजनीतिक दल के कथित फाइनेंसर के आवासों पर छापेमारी की। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कटाक्ष किया कि चुनाव लड़ने दिल्ली सरकार पूरे अमले के साथ मैदान में कूद गई है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि हम 26 ग्रीन एक्सप्रेस हाईवे बना रहे हैं और करीब 2 लाख करोड़ रुपए की टनल का निर्माण करेंगे। पैसे की कोई कमी नहीं है, हम सोने की खदानों पर बैठे हैं। हमारे पास टोल राजस्व है और यह बढ़ रहा है। हमें कोई समस्या नहीं। हमें लॉजिस्टिक लागत को कम करने और मल्टी मॉडल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की जरूरत है, जो विनिर्माण, आर्थिक विकास को बढ़ावा देने और रोजगार पैदा करने में मदद करेगा। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि हम जल्द ही फ्लेक्स इंजनों पर एक एडवाइजरी जारी कर रहे हैं। दो तीन साल में हमारे वाहन इलेक्ट्रिक वाहन में परिवर्तित हो जाएंगे। इलेक्ट्रिक वाहन की रनिंग कॉस्ट पेट्रोल वाहनों के समान या उससे कम होगी। टोयोटा, सुजुकी और हुंडई ने आश्वासन दिया कि वो फ्लेक्स फ्यूल इंजन निर्माण को बढ़ाएंगे। इसी क्रम में गडकरी ने मुंबई पुणे एक्सप्रेस राजमार्ग का जिक्र किया। कहा कि इस परियोजना और बांद्रा वर्ली सी लिंक जैसी अन्य परियोजनाओं के लिए जनता से धन जुटाएंगे। सब मुझ पर हंस रहे थे। धीरूभाई अंबानी मुझसे बहुत दुखी थे, जो तत्कालीन मुख्यमंत्री और बाला साहेब ठाकरे परेशान थे, पर मैंने उन्हें विश्वास दिलाया है कि मैं जनता से पैसे जुटाऊंगा और एक्सप्रेस वे, वर्ली बांद्रा सी लिंक और शहर में बावन अन्य फ्लाईओवर का निर्माण करूंगा। मुख्यमंत्री जोशी ने मुझे आगे बढ़ने की अनुमति दी, जिससे महाराष्ट्र राज्य सड़क विकास निगम का निर्माण हुआ। बाद में रतन टाटा ने मुझसे कहा था कि मैं उनसे ज्यादा स्मार्ट हूं, क्योंकि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि इंफ्रा प्रोजेक्ट्स के लिए बाजार से इतना पैसा जुटाया जा सकता है। कोरोना टीके की तीसरी यानी अतिरिक्त खुराक को लेकर चर्चाएं चल रही हैं। ओमाइक्रॉन स्वरूप से बचने के लिए विदेशों में इसका टीकाकरण भी शुरू हो चुका है, लेकिन भारत में भी अगले साल से स्वास्थ्यकर्मी व अति जोखिम वाली आबादी को अतिरिक्त खुराक देना तय हुआ है, जिसकी आधिकारिक तौर पर घोषणा अभी बाकी है। चूंकि इस फैसले के बाद भी कई बाधाएं पार करने की जरूरत है, इसलिए भी कहीं न कहीं सरकार इंतजार कर रही है। जहां एक स्तर पर ओमाइक्रॉन वेरिएंट के आइसोलेट होने का इंतजार किया जा रहा है, वहीं दूसरी छोर पर कोविशील्ड और कोवैक्सीन पर शुरू हुए अध्ययन के परिणाम आने भी बाकी हैं। राष्ट्रीय तकनीकी टीकाकरण सलाहकार समिति से जुड़े एक वरिष्ठ डॉक्टर ने बताया कि टीके की अतिरिक्त खुराक देने पर लगभग सभी विशेषज्ञों की सहमति बन चुकी है, लेकिन अभी इसे अनुमति नहीं दी जा सकती क्योंकि तीसरी खुराक को लेकर हमारे पास अभी कुछ नहीं। कोविशील्ड टीके पर यूके में परीक्षण हुआ है, लेकिन भारत में इसका परीक्षण अभी होना बाकी है। कोवैक्सीन को लेकर भी अतिरिक्त खुराक पर काम चल रहा है, मगर उसके लिए ओमाइक्रॉन वेरिएंट का आइसोलेट होना बहुत जरूरी है। यह काम पुणे स्थित नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी के वैज्ञानिक कर रहे हैं। इस प्रक्रिया में दो से तीन सप्ताह का वक्त लगता है। ऐसे में अभी विशेषज्ञों को एनआईवी से इसकी खबर आने का इंतजार है। वरिष्ठ डॉक्टर ने बताया कि देश में करीब 40 करोड़ स्वास्थ्यकर्मी व अति जोखिम वाली आबादी है, जिसका चयन अतिरिक्त खुराक के लिए हुआ है।
नीति आयोग के सदस्य वीके पॉल ने कहा कि अगर हम ब्रिटेन में ओमाइक्रॉन के संक्रमण का पैमाना देखें और भारत की आबादी से उसकी तुलना करें तो कहा जा सकता है कि संक्रमण फैलने पर भारत में रोजाना 14 लाख केस आएंगे। तब हर केस की जीनोम सीक्वेंसिंग नहीं की जा सकेगी। हालांकि जीनोम सीक्वेंसिंग में भारत दुनिया में दूसरे स्थान पर है। यह बीमारी को पहचानने का नहीं बल्कि महामारी का आंकलन और इसकी निगरानी करने का टूल है। इस पर बात का भरोसा दिला सकते हैं कि फिलहाल पर्याप्त सिस्टमैटिक सैंपलिंग की जा रही है। हेल्थ मिनिस्ट्री के जॉइंट सेक्रेटरी सचिव लव अग्रवाल ने बताया कि भारत में अब तक 12 राज्यों में 113 ओमाइक्रॉन केस मिले हैं। शुक्रवार को 26 केस दर्ज करवाए गए। महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा 40 केस हैं। इसके बाद दिल्ली में 22, राजस्थान में 17, तेलंगाना और कर्नाटक में 8-8, गुजरात में 7, केरल में 5, उत्तर प्रदेश में 2 और तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल और चंडीगढ़ में एक-एक मामले मिले हैं। अग्रवाल ने बताया कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के मुताबिक दक्षिण अफ्रीका में ओमाइक्रॉन वेरिएंट डेल्टा स्ट्रेन के मुकाबले कहीं ज्यादा तेजी से पांव पसार रहा है। दूसरे शब्दों में कहें तो ओमाइक्रॉन डेल्टा वेरिएंट से कहीं ज्यादा खतरनाक साबित हो रहा है। बता दें कि दक्षिण अफ्रीका में ही 24 नवंबर को ओमाइक्रॉन वेरिएंट के पहले केस की पहचान की गई थी। इसके बाद दुनिया भर में इसका संक्रमण काफी तेजी से फैल रहा है। शोधार्थी एक पक्ष का खुलासा करते हैं तो नया पहलू सामने आ जाता है। देश में किसान आंदोलन तो खत्म हो चुका है, लेकिन किसान आंदोलन की आड़ में राजनीति पारी खेलने की चाल भी चली गई। आंदोलन की अगुवाई करने वाले सड़क पर एक साल तक डटे रहने वाले किसान नेता अब राजनीति में नेतागिरी करेंगे। पंजाब चुनाव में किसान नेता गुरनाम चढूनी ने चंडीगढ़ में अपनी संयुक्त संघर्ष पार्टी का ऐलान किया। गुरनाम सिंह चढूनी भारतीय किसान यूनियन के नेता और एक साल तक आंदोलन चलाने वाले संयुक्त किसान मोर्चा के अहम सदस्य हैं। चढूनी ने आज चंडीगढ़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर एक नई पार्टी का ऐलान कर दिया है। चढूनी ने इसे मिशन पंजाब का नाम दिया है। इसी मिशन के तहत फतेहगढ़ साहिब में एक उम्मीदवार के नाम का ऐलान भी कर चुके हैं। बता दें कि संयुक्त किसान मोर्चा चढूनी के चुनाव वाले फैसले से सहमत नहीं थे। इसी को लेकर गुरनाम सिंह चढूनी और संयुक्त किसान मोर्चा के नेताओं के बीच खींचतान भी चली थी, लेकिन चढूनी अपनी बात पर अड़े रहे। हालांकि चढूनी ने साफ कर दिया कि वो खुद चुनावी मैदान में नहीं उतरेंगे, बल्कि किसानों को मैदान में उतारेंगे। इससे पहले भी गुरनाम सिंह चढूनी राजनीतिक पार्टी का हिस्सा रह चुके हैं। गुरनाम सिंह चढूनी की पत्नी बलविंदर कौर ने कुरुक्षेत्र से 2014 के लोकसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी के टिकट पर किस्मत आजमाई थी। हालांकि उस चुनाव में उनकी जमानत जब्त हो गई थी और इसके बाद गुरनाम सिंह चढूनी ने राजनीति से दूरी बना ली थी।
आयकर विभाग ने आज तड़के उत्तर प्रदेश के लखनऊ, मैनपुरी, आगरा में एक विशेष राजनीतिक दल के कथित फाइनेंसर के आवासों पर छापेमारी की। इसमें आगरा के मनोज यादव, लखनऊ में जैनेन्द्र यादव सहित करीब एक दर्जन लोगों के घरों की छानबीन चल रही है। लखनऊ में आयकर का छापा आम्बेडकर पार्क के पास स्थित जैनेन्द्र यादव के आवास पर पड़ा है। मऊ में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय सचिव राजीव राय के घर पिछले दो घंटों से छापे की कार्रवाई की जा रही है। बता दें कि राजीव राय पर सपा सरकार में पावर कॉरपोरेशन के भूमिगत केबल बिछाने के काम में भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप हैं। वे विभागीय जांच में दोषी पाए गए थे। प्रदेश के विभिन्न जनपदों में भी की गई इस छापामार कार्रवाई के चलते सपा कार्यकर्ताओं ने जगह-जगह हंगामा करना शुरू कर दिया। इसे देखते हुए इनकम टैक्स के अधिकारियों ने भारी मात्रा में पुलिस फोर्स मंगवाकर अपनी कार्रवाई जारी रखी। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि भाजपा को हार सताएगी तो दिल्ली से बड़े-बड़े नेता आएंगे। अभी इनकम टैक्स विभाग आया है, फिर ईडी और सीबीआई आएगी। अब इनकम टैक्स विभाग भी उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ने आ गया है। भाजपा के पास कोई नया रास्ता नहीं है। भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस के रास्ते पर चल रही है। कांग्रेस का पुराना इतिहास उठाकर देखिए, जब भी डराना होता था तो इन्हीं संस्थाओं का इस्तेमाल कर डराया जाता था। बीजेपी कह रही थी कि हम राम राज्य लाएंगे, लेकिन जो समाजवाद का रास्ता है वही राम राज्य लाएगा।
फ्रांस ने भारत की जमकर तारीफ की है। वहां के रक्षा मंत्री ने कहा कि भारत जैसा कोई और नहीं है, यहां तक कि हमें भारत से बहुत कुछ सीखना है। वहीं पाकिस्तान के अपने घर में ही भद्द पिट रही है। वहां के संघीय राजस्व बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष शब्बीर जैदी ने कहा कि उनका देश दिवालिया हो चुका है और भ्रम में रहने से बेहतर है कि वास्तविकता को पहचाना जाए। इसी बीच कोरोना के नए वेरिएंट ओमाइक्रॉन की दहशत अब दुनिया भर में फैल रही है। ब्रिटेन और अमेरिका में ओमाइक्रॉन के नए मामले सामने आए दिन ब दिन रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। हालांकि अच्छी खबर यह है कि शोधकर्ताओं के अनुसार वैक्सीन का बूस्टर डोज पचासी फीसदी तक ओमाइक्रॉन को गंभीर होने से रोकता है। वैसे भी ओमाइक्रॉन का संक्रमण भले ही तेज हो, लेकिन मौत का खतरा अभी भी कम है। बात ब्रह्मांड की करें तो सूर्य की शांति परेशान कर रही है। शोधकर्ताओं के अनुसार नए सौर चक्र में जहां सूर्य को ज्यादा सक्रिय होना था, वह तुलनात्मक रूप से पिछले बारह सालों में शांत ही रहा। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप बने रहिए हमारे साथ।
फ्रांस के रक्षा मंत्री फ्लोरेंस पार्ली ने भारत को वैश्विक शांति, सुरक्षा और स्थिरता में अपना भागीदार बताते हुए कहा कि भारत और फ्रांस मजबूत सिद्धांतों और नियमों से संचालित वैश्विक व्यवस्था में यकीन रखते हैं। दोनों का जुड़ाव दो देशों से ज्यादा यहाँ के लोगों द्वारा साझा किए जाने वाले मूल्यों पर आधारित है और यह रिश्ता इतना प्रगाढ़ हो चुका है कि गंगा और सीन नदी के बीच की दूरी घटी हुई महसूस होती है। उन्होंने क्षेत्रीय स्थिरता व शांति में भारत की भूमिका की सराहना की। साथ ही आतंक की व्यापक चुनौती व हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन की बढ़ती आक्रामकता को खतरा बताते साफ संदेश भी दिया। पार्ली ने फ्रांस की प्रमुख नदी सीन के जरिए भारत से रिश्ता जोड़ा। लगभग सात सौ अठहत्तर किलोमीटर की इस नदी के किनारे ही राजधानी पेरिस स्थित है। पार्ली ने कहा कि भारत जैसा कोई और नहीं है। उन्होंने कहा कि मुझे लगता है हमें भारत से बहुत कुछ सीखना है, जो पेरिस समझौते की प्रतिबद्धताओं को पूरा करने के लिए दृढ़ है। वैश्विक बाजार में भारत की मौजूदगी को अहम बताते हुए पार्ली ने कहा कि फ्रांस भारत की जरूरतों को समझता है और मेक इन इंडिया पहल के लिए प्रतिबद्ध है। पार्ली ने हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन की बढ़ती आक्रामकता पर चिंता जताई। उन्होंने कहा कि चीन ने दक्षिण चीन सागर में अंतर्राष्ट्रीय नौवहन को बाधित करने का प्रयास किया, जबकि फ्रांस इसे मुक्त बनाए रखने के पक्ष में खड़ा है। पाकिस्तान के संघीय राजस्व बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष शब्बीर जैदी ने कहा कि उनका देश दिवालिया हो चुका है और भ्रम में रहने से बेहतर है कि वास्तविकता को पहचाना जाए। जैदी ने 10 मई 2019 से 6 जनवरी 2020 तक शीर्ष कर प्राधिकरण के रूप में कार्य किया है। उन्होंने चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे परियोजना में पारदर्शिता की वकालत करते हुए कहा कि वो खुद अभी तक पूरी तरह से नहीं समझ पाए हैं कि सीपीईसी क्या है। उन्होंने कहा कि सरकार में हर कोई कह रहा है कि सब कुछ अच्छा है, जबकि उनके विचार में समय पाकिस्तान दिवालिया है। इसीलिए यह स्वीकार करना बेहतर है कि देश की अर्थव्यवस्था दिवालिया हो गई है और लोगों को अर्थव्यवस्था के बारे में अच्छा बताकर धोखा देने के बजाय समाधान ढूंढना चाहिए। बता दें कि कल ही इमरान खान की पार्टी पीटीआई के पूर्व सदस्य सेवानिवृत्त जज वजीहुद्दीन अहमद ने खुलासा किया था कि पाकिस्तान की माली हालत इतनी खराब हो चुकी है कि खुद प्रधानमंत्री इमरान खान को घर का खर्च चलाने के लिए हर महीने 50 लाख रुपए उधार लेने की नौबत रहती है। इमरान के करीबी सहयोगी जहांगीर खान तारीन उन्हें यह पैसा देते हैं, हालांकि इसकी पुष्टि वो नहीं कर पाए। आवाम की जानिब से जरूर कहा जा रहा है कि पाकिस्तान बेहद गरीब के तौर से गुजर रहा है, आम लोगों का जीना मुहाल होता जा रहा है। दुनिया भर में कोरोना के नए वेरिएंट को लेकर दहशत है। ब्रिटेन और अमेरिका में ओमाइक्रॉन के नए मामले आए दिन रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं, इसलिए कोई भी देश इस मामले में कोई ढिलाई नहीं छोड़ना चाहता। वहीं जर्मनी ने कोरोना मामले में फ्रांस, डेनमार्क को उच्च जोखिम वाले कोविड संचरण देशों में शामिल किया है। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो बढ़ते कोरोना मामलों के कारण अमेरिका ने नेशनल फुटबॉल लीग को तीन हफ्ते के लिए स्थगित कर दिया है। डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि दुनिया के इक्यानवे देशों में अब तक ओमाइक्रॉन के सत्ताईस हजार से अधिक मामले मिले हैं। ब्रिटेन में कोरोना संक्रमणों के रोज बन रहे नए रिकॉर्ड ने हाहाकार मचा दिया है। ब्रिटिश सरकार के मुताबिक एक दिन में संक्रमण के तिरानवे हजार नए मामले सामने आए। देश में ओमाइक्रॉन वेरिएंट के बढ़ते मामलों को देख पीएम बोरिस जॉनसन के निर्देश पर सख्ती शुरू कर दी गई है।
ओमाइक्रॉन को लेकर दुनिया भर में सतर्कता के बीच अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने चेताया है कि ओमाइक्रॉन बहुत तेजी से फैलना शुरू हो जाएगा। उन्होंने अमेरिकियों को टीका लेने की अपील करते हुए कहा कि टीका न लेने वालों को सर्दियों में गंभीर नतीजे भुगतने पड़ सकते हैं। ओमाइक्रॉन से संक्रमण के मामले इक्यानवे देशों से सामने आ चुके हैं। WHO ने कहा कि दक्षिण अफ्रीका में ओमाइक्रॉन डेल्टा के मुकाबले काफी तेज रफ्तार से फैल रहा है, जहां डेल्टा की रफ्तार कम थी। आशंका है कि जहां सामुदायिक प्रसार होगा वहां ओमाइक्रॉन डेल्टा से आगे निकल जाएगा और अभी इस बात का कोई सबूत नहीं कि मौजूदा टीके ओमाइक्रॉन पर प्रभावी साबित होंगे या नहीं। यूनाइटेड किंगडम के शोधकर्ताओं ने दुनिया की पहली स्टडी की है जिसमें ओमाइक्रॉन के खिलाफ बूस्टर डोज के प्रभाव का पता चला है। स्टडी में शोधकर्ताओं ने पाया कि वैक्सीन का बूस्टर डोज पचासी फीसदी तक ओमाइक्रॉन को गंभीर होने से रोकता है। यानी अगर किसी व्यक्ति को बूस्टर डोज दिया जाता है तो उसमें कोरोना संक्रमण के बाद अस्पताल में भर्ती होने या फिर मौत का खतरा पचासी प्रतिशत तक कम हो जाएगा। स्टडी का कहना है कि ओमाइक्रॉन वेरिएंट पर सामान्य दो डोज वाली वैक्सीन का पूर्ववर्ती वेरिएंट्स के मुकाबले कम असर होता है। इंपीरियल कॉलेज ऑफ लंदन द्वारा की गई ये स्टडी अभी ओमाइक्रॉन पर मिली शुरुआती जानकारी पर आधारित है। दुनिया भर में अभी ओमाइक्रॉन पर रिसर्च जारी है और एक्सपर्ट्स ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ओमाइक्रॉन का संक्रमण कितना गंभीर हो सकता है। अभी तक सामने यह आया है कि डेल्टा और कोविड नाइन्टीन के मूल स्वरूप की तुलना में ओमाइक्रॉन सत्तर गुना तेजी से संक्रमित करता है, लेकिन इससे होने वाले रोग की गंभीरता काफी कम है। अध्ययन में इस बारे में सूचना दी गई कि ओमाइक्रॉन स्वरूप किस तरह से मानव के श्वसन तंत्र को संक्रमित करता है। बता दें कि कोरोना वायरस के ओमाइक्रॉन वेरिएंट की वजह से दुनिया भर में संक्रमण दरों में तेजी से इजाफा हो रहा है, लेकिन कोविड नाइन्टीन की पिछली लहरों की तुलना में कम लोगों की मौत हुई है या फिर उन्हें अस्पताल में इलाज की आवश्यकता भी कम पड़ी है। सूर्य की सतह स्थिर नहीं रहती, वहां पर हमेशा ही कोई ना कोई गतिविधि चलती ही रहती है। इस सक्रियता की वजह से ही सौर मंडल में चुंबकीय और विद्युत चुंबकीय प्रभावों के साथ भारी मात्रा में आवेशित कणों के वितरण भी फैलते हैं। ये गतिविधियां हमेशा ही एक सी नहीं रहती, बल्कि एक चक्र की तरह कभी ज्यादा तो कभी कम होती है। भारतीय खगोलविदों ने सूर्य की सतह पर एक अप्रत्याशित बात देखी। उन्होंने पाया कि नए सौर चक्र में जहां सूर्य को ज्यादा सक्रिय होना था, वह तुलनात्मक रूप से पिछले 12 सालों में शांत ही रहा। सूर्य की चुंबकीय गतिविधि हर 11 साल के दौर में तीन चरणों में बदलती है। इस दौरान वह बढ़ती है, अधिकतम पर पहुंचती है और फिर कम होने लगती है। इन सभी चरणों को एक सौर चक्र कहते हैं। इस सौर चक्र में अस्थिरता दुनिया को भी अस्थिर करती है।
परिणाम सीधे सीधे नहीं दिखता, लेकिन असर दूरगामी होता है। शोधकर्ताओं ने पाया कि 2008 से 2019 तक समय में सूर्य से निकलने वाले कोरोना द्रव उत्क्षेपण भार, आकार और विस्फोटक परिघटना के दबाव, इन सभी के लिहाज से कम हो गया है। कोरोना द्रव उत्क्षेपण का औसत त्रिज्या आकार भी कम होता दिखाई दिया। यह सब उम्मीद बिल्कुल ही उलट पाई गई, क्योंकि इसके आकार में इजाफे की उम्मीद की जा रही थी। शोधकर्ता हैरान हैं और इससे होने वाले परिणामों का आंकलन कर रहे हैं।
तो आज के इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे फिर होगी कल मुलाकात, तब तक के लिए देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।